रादिक्रिष्णा फ्रेंट्स मेरे इस चैनल या श्रेतना में आप सभी का अर्दिक स्वागत अभिनंदन है फ्रेंट्स मेरे कल के वीडियो में मैंने आपको बताया था कि किस प्रकार जगनात पुरी के मंदिर की स्थापना हुई थी श्रेक्रिष्णा बलराम और सुबधरा जी किस तरीके से सिकुड कर मूर्टियों में परिवर्तित हो गये थे और फिर उन्होंने नारज जी से श्रेक्रिष्णा ने कहा था कि कल्यूग में मैं वहां पर अपने भक्तों को दर्शन दूँगा विश्णु भगवान के चार धाम बने जग्रनात्पूरी द्वारिका बद्रिनाथ और रामेश्वरम श्री विश्णु जी सबसे पहले बद्रिनाथ धाम में आए वहां से स्नांद करके वह द्वारिका गए द्वारिका जाकर उन्होंने अपना वस्त्र आदी धारण किये द्वारिका से फिर वो औरिसा में जो जगनातपुरी का मंदिर है वहाँ पर आए वहाँ आकर उन्होंने भोजन ग्रहन किया और उसके बाद वो रामेशुरम चले गए इस तरीके से वो चार धाम उन्होंने हम सब के लिए बना दिये हमारे देश के चारों कॉर्नर्स में नॉर्थ, वेस्ट, इस और साउथ इस तरीके से चारों धाम बन गए जगनातपुरी के मंदिर के बारे में बहुत सारे ऐसे रहसे हैं जो कि हम सब नहीं जानते हैं और उन रहसेओं से धीरे धीरे परदा उठ रहा है मैंने आपसे कल कहा था कि मैं आपको न रहसेओं के बारे में बताना चाहती हूँ प्रेंस Christian में यही रहसे आपसे शेर करना चाहती हूँ कि जगनातपुरी में जो मंदिर है उसमें जो मूर्थिया है वो बारा साल में एक बार बदली जाती है जब उन मूर्तियों को बदला जाता है उस वक्त पूरे के पूरे शहर की लाइट्स को आफ कर दिया जाता है और खास कर मंदिर के परिसर की और मंदिर की सारी के सारी लाइट्स को आफ कर दिया जाता है और जो अंदर जहां मूर्तियां दूसरी काठ की मूर्तियां बना कर जहां मूर्तियां बदली जाती है वहां केवल एक पुजारी होते हैं बाहर CRPF के नौजवान खड़े रहते हैं जिसे कि कोई उसके अंदर आना चाहे कोई मंदिर के परिसर में कोई घुसना जाए ये पूरा ध्यान रखा जाता है और जो पुजारी होते हैं एक पुजारी, केवल एक पुजारी होते हैं ये पूरी की पुरी की पुण नहीं लग पाता है कि तरीकें मूर्ति इकमे थे वह कर से गए बिल्कुल अंदेरा घुप हिरह वो मूर्तियों में पूरी की पूरी काट की मूर्ति को बदल दिया जाता है बस उसमें केवल एक ही चीज है जो नहीं बदली जाती है वो है ब्रह्म रूप जो मूर्तियों के अंदर जो ब्रह्म रूप होता है उसको नहीं बदला जाता है Friends, अब ये ब्रह्म क्या है और क्यों नहीं बदला जाता है इसके बारे में मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी Okay friends, have a nice day and wait for my next video